नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है सवच्छता सर्विक्षन 2020 के परिणामों की भारस सरकार ने खोशना कर दी और एक बार फिर से इंदौर ने बासी मारी है सरकार द्वारा जारी सवच्छ सर्विक्षन 2020 में इंदौर इस साल भी टॉप पर है वहीं सूरत दूसरे स्थान पर काबिज है इन दौर पिछले तीन साल से टॉप पर था और ये उसका लगतार चौथा साल है इससे पहले चार बार इस तरहे का सर्विक्षन हो चुका है सरकार की इस लिस्ट में तीसरा स्थान नवी मुंबई का है गंगा किनारे बसे शहरों में उत्तर प्रदीश की आध्यात्मिक राजधानी वारानसी अवल है वहीं बिहार की राजधानी पटना सबसे निचले पायदान पर है चलिए अब आपको टॉप 10 शहरों के नाम बता देते हैं जो इस लिस्ट में शामिल है नमबर वन पर है इंदौर, दूसरे नमबर पर सूरत, तीसरे नमबर पर है नवी मुंबई, चोथे नमबर पर विजयवाडा, पांचवे नमबर पर एहमदाबाद, छटे पर राजकोट, सातवे पर भुपाल, आठवे नमबर पर चंडीगर, नवे नमबर पर विशाखा पटनम और दसवे नमबर पर वडूतरा है, वहीं हम अदप्रदेश के मुख्यमंतरी शिवराज सिंग जोहान ने समन्द में ट्वीट करते हुए इंदौर वासियों, अधिकारियों और स्वच्छता युद्धाओं को बधाई देते हुए प्रधान मंतरी नरेंदर मूदी शिवराज सिंग जोहान ने लिखा, आज मध्य प्रदेश के लिए गर्व और प्रसंता का शण है, स्वच्छ सर्विक्षन 2020 में देश के सबसे स्वच्छ शहर में प्रथम स्थान के सम्मान के लिए इंदौर वासियों, अधिकारियों और स्वच्छता युद्धाओं को ब अब से स्वच्छ शहर का खिताब मैसूर ने हासिल किया था, हलाकि इसके बाद इंदौर लगातार तीन साल तक शिर्श इस्थान पर रहा, इस साल भी इंदौर ने बाजी मार कर लगातार चौत्री साल टॉप पर काबिज रहने का तमगा हसिल कर लिया है, फिलहाल इस झाल कर लिया है।